नमस्कार, मैं ANAND KUMAR KHATRI, associate professor of Zoology, government Dungar college, Bikaner. आज के हमारे लेक्चर का विषय है Sexual Reproduction in Animals, जंतुओं में लैंगिक जनन की क्रिया या कोश जनन जिसको बोल सकते हैं, साइटोजेनिक रिप्रोडक्शन इन विच, जिसमें लैंगिक प्रजनन वह प्रजनन है जिसमें शुक्राणु व अंडाणु का संलयन होता है एवं युग्मनज का निर्माण होता है। इस प्रकार से प्रजनन करने वाले जंतुओं में कुछ विशेष प्रकार के अंग पाए जाते हैं। ये विशेष अंग हैं वृषण व अंडाशय। वृषण नर में पाए जाते हैं व अंडाशय मादा में पाए जाते हैं एवं वृषण के द्वारा शुक्राणुओं व अंडाशय के द्वारा अंडाणु का निर्माण होता है। इन अंगों को लैंगिक जनन अंग या लिंग अंग कहते हैं, सेक्स ऑर्गन्स। निम्न या निम्न संघों के जंतुओं में इस प्रकार के विशिष्ट अंग नहीं पाए जाते हैं। इनमें दो जीवों में अस्थायी संलयन होता है एवं उनके केंद्रक पदार्थ का आदान प्रदान होता है। इनमें लैंगिक जनन निम्न विधियों द्वारा होता है। पहला है सिनगैमी। युग्मक संलयन सिनगैमी वह क्रिया है जिसमें दो लैंगिक कोशिकाएं या युग्मकों का पूर्ण व स्थायी संलयन होता है एवं इसके परिणाम स्वरूप युग्मनज का निर्माण होता है। युग्मनज के केंद्रक को युग्मनज केंद्रक या सिनकेरियन कहते हैं। युग्मक संलयन निम्न प्रकार के पाए जाते हैं। पहला, ऑटोगेमी। एक ही जनक कोशिका से उत्पन्न युग्मकों के संलयन को स्वक युग्मन या ऑटोगेमी कहते हैं। इस प्रकार का स्वक युग्मन एक्टिनोफ्रिस, जो डायग्राम में दिखाई दे रहा है, वह एक्टिनोस्फीरिडियम में पाया जाता है। दूसरा प्रकार है इसमें आइसोगेमी, समयुग्मन। जब दो युग्मकों का आकार व परिणा-, परिमाण समान होता है लेकिन उनके व्यवहार में भिन्नता होती है, तब उन्हें समयुग्मक कहते हैं एवं इनके संलयन को समयुग्मन आइसोगेमी कहते हैं। समयुग्मक सामान्यतया बहुखंडन द्वारा बनते हैं। समयुग्मन कुछ फोरामिनिफेरा, एग्जाम्पल एल्फीडियम एवं ग्रिगेराइनिडा मोनोसिस्टस व फाइटोमोनिडिडा क्लेमाइडोमोनास इत्यादि में पाया जाता है। एग्जाम्पल आपको दिखाई दे रहे हैं नीचे डायग्राम में।
नेक्स्ट तीसरा है एनआइसोगेमी, असमयुग्मन। जब दोनों युग्मक आकार, परिमाण व व्यवहार में भिन्न होते हैं तो उन्हें असमयुग्मक कहते हैं। इस प्रकार के असमान युग्मकों का संलयन असमयुग्मन एनाइसोगेमी कहलाता है। इस प्रकार के युग्मन में एक प्रकार के युग्मक छोटे, गतिशील एवं सक्रिय तथा संख्या में कई अत्यधिक होते हैं। इन्हें लघु युग्मक माइक्रोगेमेट्स या नर युग्मक मेल गैमेट्स कहते हैं। दूसरे प्रकार के युग्मक अधिक बड़े, गतिहीन व निष्क्रिय होते हैं। उन्हें दीर्घ युग्मक मैक्रोगैमेट्स या फीमेल गैमेट मादा युग्मक कहते हैं। असमयुग्मन प्रकार का लैंगिक जनन स्पोरोजोआ, प्लाज्मोडियम व मोनोसिस्टिस व फाइटोमोनिडिडा वॉल्वॉक्स में पाया जाता है। डी है पूर्ण युग्मन होलोगेमी। इसके अंतर्गत दो वयस्क प्रोटोजोआ जंतुक युग्मक न बनाकर स्वयं युग्मकों के समान संलयित होकर युग्मनज बनाते हैं और पूर्ण युग्मन कुछ सार्कोडिना व मस्टिगोफोरा कोप्रोमोनास एग्जाम्पल दिया गया है डायग्राम में में पाया जाता है। संयुग्मन नेक्स्ट ई कॉन्जुगेशन। संयुग्मन सीलिएट प्रोटोजोन्स का विशिष्ट लक्षण है। इसमें दो सीलिएट प्राणी अस्थायी रूप से संयोग करके परस्पर अपने युग्मकी केंद्रकों का परनिषेचन क्रॉस फर्टिलाइजेशन करते हैं, आदान प्रदान। संगम जीवों को संयुग्मक कॉन्जुगेंट्स कहते हैं एवं दो संयुग्मक के केंद्रकों का पूर्ण रूप से संलयन होकर युग्मनज केंद्रक बनने को उभय मिश्रण एम्फीमिक्सिस कहते हैं। कुछ समय पश्चात ये युग्मक अलग संयुग्मक अलग अलग हो जाते हैं एवं अब इन्हें एक्स कॉन्जुगेंट्स एक्स संयुग्मक कहते हैं या बहिर्संयुग्मक कहते हैं। प्रत्येक एक्स कॉन्जुगेंट्स कई पुत्री जीव बनाता है। एग्जाम्पल इसका है पैरामीशियम। डायग्राम में दिखाई दे रहा है ये आपको प्रोसेस पूरी। नेक्स्ट है एफ ऑटोगेमी, स्वक युग्मन।
इस प्रकार के लैंगिक जनन में एक ही जंतु के केंद्रक से बने दो युग्मकी केंद्रकों के केंद्रक से बने दो युग्मकीय केंद्रकों का स्वनिषेचन होता है। इस प्रक्रिया को स्वमिश्रण ऑटोमिक्सिस भी कहते हैं। स्वयुग्मन द्वारा केंद्रकीय पुनर्गठन सुनिश्चित हो जाता है। स्वयुग्मन पैरामीशियम ऑरिलिया में पाया जाता है। एग्जाम्पल और ये डायग्राम आपको दिखाई दे रहा है, इसमें किस तरीके से ये प्रोसेस होती है। नेक्स्ट है जी साइटोगेमी। इस प्रक्रिया, इसकी प्रक्रिया संयुग्मन व स्वयुग्मन के मध्य की अवस्था है, मिडल स्टेज। इसमें दो जंतु परस्पर जोड़ा बनाते हैं, परंतु उनके युग्मकी केंद्रकों के मध्य आदान प्रदान व परनिषेचन नहीं होता है। Cross fertilization does not occur. बल्कि प्रत्येक जंतु के नर व मादा युग्मक आपस में परस्पर ही संलयन में जाते हैं। कोशिका युग्मन पैरामीशियम कॉडेटम में पाया जाता है। डायग्राम में दिखाई दे रहा है। नेक्स्ट एच एंडोमिक्सिस, अंतःमिश्रण। अंतःमिश्रण पैरामीशियम ऑरिलिया में पाया जाता है। डायग्राम में दिखाई दे रहा है। एंड इस प्रक्रिया में केंद्रकीय पुनर्गठन नियमित रूप से एक अकेले जंतु के अंदर ही पाया जाता है। इसमें अर्धसूत्री विभाजन तथा युग्मकीय केंद्रकों का संलयन नहीं होता है। नेक्स्ट है हेमीमिक्सिस, अर्धमिश्रण। यह प्रक्रिया भी पैरामीशियम में पाई जाती है एवं इस प्रक्रिया में, में भी एक अकेले जंतु के भीतर उसके गुरु केंद्रक के असामान्य व्यवहार की प्रक्रिया बताई गई है। इसमें एक प्रकार से गुरु केंद्रक का शुद्धिकरण होता है। नेक्स्ट है मीरोगेमी, आई जे। इस प्रकार की क्रिया मोनोसिस्टिस व वॉल्वॉक्स में देखने को मिलती है। इसमें युग्मक विशेष क्रिया द्वारा बनते हैं तथा जनक से छोटे होते हैं। इन्हें मीरो युग्मक कहते हैं एवं इनके संलयन को मीरोगेमी कहते हैं। मैक्रोगेमी नेक्स्ट के, जब युग्मनज का निर्माण लघु युग्मकों द्वारा होता है तो इस प्रक्रिया को माइक्रोगेमी, सॉरी मैक्रोगेमी। जब गुरु युग्मक संलयन में जाकर युग्मक संलयन बनाते हैं तो उसे मैक्रोगेमी कहते हैं। इस प्रकार की क्रिया एक्टिनोफ्रिस व एक्टिनोफ्रिस में देखने को मिलती है। नेक्स्ट है पीडोजेनेसिस, सावकी युग्मन। सावकी युग्मन एक्टिनोफ्रिस में देखने को मिलता है। इस जंतु में, इसमें जंतुक पुट्टी के अंदर दो कोशिकाओं में विभक्त होता है तथा प्रत्येक कोशिका अर्धसूत्री विभाजन में जाती है एवं युग्मक में के समान व्यवहार करती है। कोशिका खुद ही युग्मक के समान व्यवहार करती है। ये आपस में संलयन में जाती हैं एवं इस क्रिया को सावकी युग्मन या पीडोजेनेसिस कहते हैं। नेक्स्ट है माइक्रोगेमी। जब युग्मनज का निर्माण लघु लघु युग्मकों माइक्रोगैमेट्स के द्वारा होता है तो इस क्रिया को माइक्रोगेमी कहते हैं। यह प्रक्रिया आर्सेला में पाई जाती है, जो कि एक कैप्सूल्ड या सेल्ड प्रोटोजोअन है। डायग्राम दिखाई दे रहा है आपको। नेक्स्ट है पार्थेनोजेनेसिस। कुछ जंतुओं में अंडे को परिवर्धन के लिए निषेचन की आवश्यकता नहीं होती है और अंडे को शुक्राणु के बिना उत्प्रेरित करके परिवर्धित किया जा सकता है। निषेचन के बिना अंडे द्वारा नए प्राणी में परिवर्धन की क्रिया को अनिषेक जनन कहते हैं। अनिषेक जनन एफिड्स, रोटिफर्स, शहद की मक्खी व कुछ क्रस्टेशियंस व निमेटोड्स में देखने को मिलता है। अंत में लैंगिक प्रजनन का महत्व, सिग्निफिकेंस ऑफ Sexual Reproduction. लैंगिक प्रजनन का सबसे महत्वपूर्ण तथ्य यह है कि इसके द्वारा आवर्ती रूप से केंद्रक का पुनर्गठन होता है एवं जीवों के लक्षणों में सुधार होता है। लैंगिक प्रजनन निम्नलिखित महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण गुण प्रदर्शित करता है। पहला, परिवर्धन का प्रारंभ। अंड में शुक्राणु का प्रवेश एवं दोनों के केंद्रक का संयुग्मन अंड के परिवर्धन को उत्प्रेरित करता है, अर्थात विदलन प्रारंभ हो जाता है। निचले स्तर के जंतुओं में, उदाहरण के पैरामीशियम में संयुग्मन में इस प्रकार का प्रभाव देखा जा सकता है। द्वि, दूसरा है बिंदु, द्विपैतृक अनुवांशिकी, बाईपैटर्नल हेरिडिटी। दो जीवों से प्राप्त जर्म प्लाज्म के उभय मिश्रण के परिणाम स्वरूप संतति में द्विपैतृक आनुवंशिक लक्षणों की प्राप्ति होती है, अर्थात दोनों के पैतृक आनुवंशिक गुण प्राप्त होते हैं और दो विभिन्न पैतृक से प्राप्त शुद्ध जीन्स अच्छा परिणाम देते हैं। बाहरी विभिन्नता, तीसरा है एक्सटर्नल डाइवर्सिटी। विभिन्न पादपों में युग्मक संलयन के परिणाम स्वरूप शरीर में अच्छे परिवर्तन होते हैं जो वातावरण के अधिक अनुकूल होते हैं, मोर ससेप्टेबल एनवायरनमेंट में अधिक बना रह सकता है। अतः लैंगिक प्रजनन के कारण इन जीवों का जीवन सुरक्षित एवं अधिक अनुकूल हो जाता है एवं सक्षम हो जाता है। चौथा नंबर, संतति में ओज व संकर ओज की वृद्धि, इंक्रीज ऑफ विगर और हेटेरोसिस इन ऑफस्प्रिंग्स। सामान्यतया देखा गया है कि प्रयोगों द्वारा प्रमाणित भी किया जा चुका है कि दो युग्मकों के संलयन से बनी संतति विभिन्न रोगों के प्रति अधिक प्रतिरोधक होती है। यह जंतुओं, फसलों व फलों के गुणों को सुधारने में भी सहायक होती है। धन्यवाद।